हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, कोविड में लॉकडाउन में जिस सेक्टर में सबसे ज्यादा आग लगी वो था आईटी सेक्टर। सबसे बेस्ट रिटर्न दिया IT sector. Reason, work from home का कल्चर शुरू हुआ जहां टेक्नोलॉजी की सबसे ज्यादा जरूरत थी। और देखिए कितनी जल्दी वक्त बदल गया, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। सबसे ज्यादा पिटाई हो रही है आईटी सेक्टर, जहां कोविड के समय लोग इस सेक्टर को गले लगाना चाहते थे, अब इसको देखना भी पसंद नहीं करते हैं, राइट। रीजन क्या है? इकोनॉमिक स्लो डाउन और रिसेशन का डर, जो हर एक ब्रोकिंग हाउस मीडिया आपको हर दिन बता रही है। अगर हम वहां पर नजर डालते हैं कि नेस्डेक की तरफ, तो वहां पर big tech stock Amazon, Tesla, Google, कई सारी चीजें जो हैं वहां पर 28% से ज्यादा गिर चुकी हैं। हमारे इंडिया में भी कोई कहानी अलग नहीं है, 30% से ज़्यादा आईटी इंडेक्स गिर चुके हैं। तो क्यों हो रहा है ऐसा? क्या हमें आईटी में इन्वेस्ट करना चाहिए या पोर्टफोलियो को बेच देना चाहिए? पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे आज की वीडियो में, आपके हर एक सवालों के जवाब आपको लास्ट तक देखने से मिल जाएगा। तो मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग हों चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन हिट कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, इससे जब भी मैं लाइव आता हूँ, वीडियो अपलोड होती है, आप उसका पूरा फायदा ले सकेंगे। देखिए, यूएस में इन्फ्लेशन 41 ईयर के रिकॉर्ड हाई को ब्रेक कर चुका है। इंटरेस्ट रेट लगातार इंक्रीज हो रहा है, जिससे ये डर क्रिएट हो रहा है कि इंडिया में रिसेशन आए या ना आए, इकोनॉमिक स्लो डाउन आए या ना आए, यूएस में अगले 12 महीने में जरूर आएगा। रसिया यूक्रेन के वॉर ने दिनों दिन चीज़ों को वर्स्ट किया है, क्योंकि इन्फ्लेशन को लाने में इनका बहुत बड़ा हाथ है। यूरोप भी रिसेशन में एंटर कर सकता है और यूएस से पहले करेगा, ये कहानी बन रही है। यहाँ पर मजे की चीज़ बताता हूँ, जानकर शॉक हो जाओगे। आईटी कंपनी की डिमांड बुक फुल है, ऑर्डर बुक फुल है, वहां पर कोई भी स्लो डाउन नहीं है। साथ में रुपीस का डाउन होना आईटी सेक्टर के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि अर्निंग डॉलर में आती है। बट उसके बाद भी गिरावट क्यों? मेरी कही गई बात में एक भी लाइन छुपी है, यहीं पर छुपी है। गिरावट क्यों? वो है पैसा डॉलर में तो आता है, हालत यूएस की खराब है, यूरोप की खराब है, यानी डर का माहौल क्रिएट हो रहा है यूरोप और यूएस में, सेंटिमेंट्स खराब हो रहे हैं वहां से। तो यानी जहां से धंधा आता है वहां पे डर का माहौल हो तो ऑटोमेटिक दोस्त बिजनेस और रेवेन्यू पे इफेक्ट वहीं से आएगा। And that's the big reason share गिर रहे हैं। अब आते हैं, उससे पहले बता दूं, अब ट्विटर और Telegram पर लाइव ट्रेड लाइव मार्केट में दे रहे हैं, जिसका आप फायदा ले सके। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जुड़िए और लाइव ट्रेड का फायदा लीजिए। तो जब विदेश के माहौल खराब, जहां से आता है धंधा, तो माहौल तो खराब होना ही है शेयर का। अब आते हैं दूसरे अदर रीजन पर, कंपनी के अर्निंग पॉइंट पर आए तो जो ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन के टारगेट हैं वो मिस हो गए, मार्जिन गिर रहे हैं, प्रॉफिट मार्जिन, यानी कंपनी के रेवेन्यू डाउन हो रहे हैं, मार्जिन डाउन आने वाले समय में होने वाले हैं, रिजल्ट भी बैड आ रहा है।
रिजल्ट की उम्मीद भी खराब आ रही है। एक साथ कई चीज मिलकर स्टॉक को बुरा हिट कर रही है। टेक महिंद्रा 41%, विप्रो 37% तक डाउन हो चुके हैं। अब इसको डेटा से दिखाते हैं और इन्फोसिस के चार्ट पे चलते हैं। तो अब यहां पर देखिए, आपके सामने हमने इन्फोसिस का डेटा डाला है और ये चार्ट से आप देख पा रहे हो कि 31 मार्च 2022 और 31 मार्च 2021, अब क्या दिख रहा है, रेवेन्यू अच्छा है, लेकिन जब आप इसके growth percentage quarter Q four two thousand twenty two over Q three two thousand twenty two की एक फाइनल समरी पे नज़र डालोगे तो आप पाओगे ग्रॉस प्रॉफिट निगेटिव है, आप पाओगे ऑपरेटिंग मार्जिन निगेटिव है, आप पाओगे नेट प्रॉफिट निगेटिव है, बेसिक ईपीएस निगेटिव है। तो दोस्त इस तरीके से मामला फंस रहा है। वहीं पर अगर nifty IT index के चार्ट को हम जब देखते हैं तो वहां पर रियल सपोर्ट 24,000 के पास का है, 24,000 से पहले का नहीं है। तो आपको मैंने एक इन्फोसिस का चार्ट दिखाया जहां पे किस तरीके से इनका growth percentage Q four versus Q three दिखाया। ये कहानी सारी कंपनी की है and due to that reason ये एक लाइव एग्जांपल है जहां पे आप समझ सकते हो कि कैसे प्रॉब्लम आ रही है। तो पहला आपने क्या देखा, फॉल इन प्रॉफिट मार्जिन, जहां पे हमने आपको इन्फोसिस दिखाया। अब हम आते हैं हाई एट्रिशन रेट पे। अब इस एट्रिशन रेट को आसान भाषा में समझें तो ये एक ऐसा रेट है जो हमें बताता है कि एम्प्लॉइज कितना ज़्यादा अपनी जॉब छोड़कर जा रहे हैं। तो इस साल tcs का एट्रिशन रेट 17.4% था, जो कि पिछले साल सिर्फ 7% था। Major drawback. तीसरा, IT share के वैल्यूएशन, वैल्यूएशन बहुत महंगे हो गए थे दोस्त, बहुत महंगे, क्योंकि कोविड में बहुत बम्पर रैली करके उम्मीद से ज़्यादा भाग चुके थे। वो एक एडजस्टमेंट हो रहा है। अभी भी विप्रो जैसे शेयर सस्ते नहीं हुए हैं, क्योंकि लोगों को लग रहा है ना अरे बाबा इतने गिर गए, अभी भी सस्ते नहीं हुए हैं। तो ये वो कारण है जो मिलकर स्टॉक में गिरावट दे रहे हैं। बट आपने खुद देखा ऑर्डर बुक सही है, तो आगे की कहानी देखकर, यानी जो भविष्य में होने वाला चीज़ खराब है उसको देखकर मार्केट में गिरावट हो रही है, वैल्यू को एडजस्ट किया जा रहा है। मैंने विप्रो का एक एग्जांपल दिया, इतनी गिरावट के बाद भी विप्रो सस्ता नहीं हुआ है। तो यानी जो अच्छे स्टॉक हैं, आईटी के टॉप क्लास के स्टॉक हैं, वो अगर आपको एक अंडर वैल्यू सेगमेंट में मिलते हैं, जैसे कि विप्रो गिर रहा है तो अंडर वैल्यू सेगमेंट में अगर आ जाए, इन्फोसिस, tcs जैसा शेयर अंडर वैल्यू सेगमेंट में आ जाए तो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। और वहाँ पर मुझे लगता है कि हमें डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपके सामने बात करते करते मैं अगर tcs पे जाता हूँ तो जहाँ पे tcs को देखकर लोग डर जाएंगे, tcs भी महंगा है। जी हाँ, tcs भी अभी महंगा है। तो यानी इस गिरावट से डरे ना, बल्कि इसको एक अपॉर्चुनिटी के तौर पे लें जहाँ पे मौका सालों में आता है। बट सवाल ये है कि क्या सारा पैसा एक साथ लगा दें? बिल्कुल भी नहीं।
बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर एसआईपी मोड में अगर आपने IT stock को लिया, क्योंकि सारी बैड न्यूज़ एक गुड न्यूज़ की तरह होती है, जितना ज़्यादा ये अगर गिरे, क्योंकि अभी भी अंडर वैल्यू नहीं हुए हैं, तो वहाँ पर एक लॉन्ग टर्म सिनारियो के हिसाब से ये बहुत अच्छा नेक्स्ट फाइव इयर्स के लिए ऐसा सेक्टर बनेगा जो माला माल कर देगा। तो उम्मीद करूँगा आपके डर को मैंने दूर किया होगा। उसके बाद भी कोई IT sector में सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे सीखेगा इंडिया तो कमाएगा इंडिया, क्योंकि लोगों को बहुत कन्फ्यूजन रहती है। Thank you so much.